तो एक बार फिर हाजिर हैं हम Tax Planning के साथ। जैसे जैसे बजट की तारीखें पास आती जा रही हैं, वैसे वैसे लोगों की उम्मीदें भी बढ़ती जा रही हैं। एक क्लासेस की अलग उम्मीद है, कुछ क्लासेस की अलग उम्मीद है, वहीं इंडस्ट्री की भी अपनी अपनी अलग अलग उम्मीदें हैं। इन तमाम लोगों की उम्मीद के ऊपर हमने एक प्रिपेयर किया है, ग्राफ बनाया है और इसके साथ ही क्वेश्चनर भी तैयार किया है, जिस पर हमारी मदद करेंगे रजनीश शुक्ला जी, जो चार्टर्ड अकाउंटेंट है। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका। तो सर, सबसे पहला जो मेरा सवाल जो बहुत सारे लोग जानना चाहते हैं वो ये है कि कोरोना संकट जो रहा, कोरोना संकट के चलते बहुत सारी परेशानियां लोगों को देखने को मिली, तो ऐसे में मेडिकल खर्चों पर टैक्स में कुछ छूट की जानी चाहिए, एट्टी डी का जो दायरा होता है उसको बढ़ा देना चाहिए।
कावेंद्र जी, इकोनॉमिक सर्वे आ चुका है। अगर आप देखो इस बारी तो सीरियस उसमें सरकार ने इफ़ेक्ट लिया है इसमें मेडिकल के ऊपर, और मेडिकल को लेके they are expecting a serious funding for this year also. हाँ, एक्सपेंडिचर पॉइंट ऑफ व्यू से देखो तो अगर इंडिविजुअल की बात करें तो सेक्शन एटी डी में उन्हें बेनिफिट मिलता है, जिसमें हमने पच्चीस हज़ार और एक लाख के पीछे भी बात करी थी अपनी। करंट ईयर सिनेरियो में देखो तो येस, एक्सपेक्टेशन है कि इस अमाउंट को बढ़ा देना चाहिए। बिसाइड्स अगर आप देखो तो हमें प्रीमियम के लिए बेनिफिट मिला करता था, वी आर आल्सो एक्सपेक्टिंग, और अगर सरकार प्रयास करे तो उसको इस बारी जो एक्सपेंडिचर है मेडिकल पे जो एज एन इंडिविजुअल करना होता है उस पर भी बेनिफिट पास ऑन करना चाहिए इंडिविजुअल्स को। प्लीज़ कावेंद्र जी।
जी सर, देखिए सरकारें जो हैं वो एजुकेशन की बहुत बातें करती हैं, एजुकेशन पर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की भी बात होती है और तमाम तरीके के वो अपनी अपनी स्कीम्स भी चलाती हैं। ऐसे में एक मांग बहुत ज़्यादा उठती है जो बार-बार कहीं ना कहीं आवाज़ जो है उसकी आती रहती है, तो इस बजट में उसको भी, अ, उठाना चाहिए कि नहीं? तो वो चीज़ है कि एजुकेशन लोन में जो प्रिंसिपल अमाउंट है उसमें भी छूट दी जानी चाहिए, ऐसी लोगों की मांग है। लोगों की मांग तो यहाँ तक है कि एट्टी सी के दायरे से ट्यूशन फीस को हटा देना चाहिए। ये मांग कितनी जायज़ लगती है सर आपको?
सर, हटाने के फेवर में तो हम नहीं हैं, रैदर आप अगर बात करो एक्सपेंडिचर की, एजुकेशन बहुत कॉस्टली होता जा रहा है तो रैदर लाने वाली बात होनी चाहिए। और आप अगर देखो तो सेक्शन एटी ई की हम बात करें, वहाँ पे अगर आपने एजुकेशन लोन लिया है तो उसके इंटरेस्ट का बेनिफिट देती है सरकार। हाँ, एक्सपेक्टेशन लेके चलो, वी आर आल्सो एक्सपेक्टिंग कि सरकार इस चूँकि एजुकेशन सेक्टर को खासा बेनिफिट देने की सोच रहे हैं और इकोनॉमिक सर्वे में भी इसको काउंटर करने की कोशिश करी गई है कहीं ना कहीं, तो हो सकता है अगर वो सेक्शन एटी सी में इस बेनिफिट को भी पास ऑन करें जो हमें एजुकेशन के लिए लोन लेना होता है, तो वो हम लोगों के लिए अच्छा होगा।
जी बिल्कुल। देखिए सबसे जो कॉमन सवाल है, क्योंकि हम बजट की बात करें, बजट से लोगों की क्या उम्मीदें हैं उस पर अगर बात करें तो मिडिल क्लास की जो सबसे बार बार जो वो लोग एक मांग करते रहते हैं, और वही बात है कि सर टैक्स की जो छूट की जो सीमा है उसको बढ़ा देना चाहिए।
कावेंद्र जी, अगर आप लास्ट ईयर की पोजीशन देखें और कोरोना के इफ़ेक्ट्स देखें तो इसके बाद there has been disparity between the income. अगर आप कंपेयर करें हाई नेटवर्थ को और एक गरीब तबके को, तो ऑलमोस्ट आप ये भी देखोगे कि जो डिस्पैरिटी है यहाँ तक पहुँच गई है कि ऑलमोस्ट अराउंड 24 परसेंट हमारे यहाँ की आबादी ऐसी है जिनकी पर मंथ की इनकम ऑलमोस्ट तीन हज़ार या उसके कम में जाती है। तो जब आप इस सिचुएशन की बात करते हो तो कहीं ना कहीं हमारे पास कंजम्पशन के लिए पैसे नहीं है एज ए अगर हम निचले तबके की बात करें तो हाँ, बेनिफिट ज़रूर एक्सपेक्ट करना चाहिए। ऑफ कोर्स सरकार निचले तबके को तो बेनिफिट पास ऑन करती है, कहीं ना कहीं पीछे भी डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के थ्रू उन्होंने फंड ट्रांसफ़र करे थे। इसमें जो तबका मिस हो जाता है कहीं ना कहीं वो वो मध्यम वर्गीय तबका है जो टैक्सेस तो सरकार को देता है, लेकिन टैक्स के बदले जो उसके पास बेनिफिट पास ऑन होता है, या आप कह सकते हो जो उसके पास कंजम्पशन के लिए पैसे बचते हैं वो बहुत कम बचते हैं। तो यस, एक्सपेक्टेशन आप भी रखें, हम भी रखते हैं इस बार कि सरकार इसमें कुछ अच्छा लेके आए, या हो सकता है जो लिमिट जो हमने पीछे भी बात करी थी ढाई लाख, पाँच लाख, साढ़े पाँच लाख की जो हमने नए नई लिमिट्स की बात करी थी, तो इसको थोड़ा सा और इन्हेंस करें। अगर इसमें हम देखें तो हमारे आईसीएआई की तरफ से भी रिकमेंडेशन इसके लिए गए हैं कि इस लिमिट को बढ़ा दिया जाए ताकि जो इंडिविजुअल्स हैं उनके पास एक्स्ट्रा मनी उनकी पॉकेट में रहे एक्सपेंस करने के लिए। प्लीज़ कावेंद्र जी।
जी बिल्कुल। देखिए, जॉब वालों की तो बात कर ली हमने, लेकिन जॉब वालों के साथ साथ जो यंग एंटरप्रेन्योर्स हैं, जो स्टार्टअप की बात करते हैं, तो स्टार्टअप के लिए गवर्नमेंट भी देखिए बहुत ज़्यादा इसके बारे में बात करती है। गवर्नमेंट भी स्टार्टअप के लिए लोगों को मोटिवेट करती है, इसके साथ ही उनकी पॉलिसीज़ भी हैं, स्टार्टअप इंडिया भी है। तो ऐसे में स्टार्टअप के लिए इस बजट में क्या देखने को मिल सकता है? स्टार्टअप के लिए कुछ ऐसा होगा जिससे जो नए लोग हैं, जो स्टार्टअप स्टार्ट करना चाहते हैं, उनके लिए कोई मदद मिल सके?
देखिए सर, पिछले सालों में भी बेनिफिट अच्छे ट्रांसफ़र हुए हैं। हमने पीछे जैसे डिस्कस भी किया था, startup India stand up India की बात करी थी, ईजिली उनके लिए फंडिंग अवेलेबल है। सरकार ने नए स्टार्टअप्स या नई कंपनी आप खोलते हो और या फिर नई मैन्युफैक्चरिंग कंपनी खोलते हो तो उन्हें 22 परसेंट या 15 परसेंट तक कॉर्पोरेट टैक्स को भी रिड्यूस करके लेके आए हैं। बेनिफिट्स हैं। इवन आप इकोनॉमिक सर्वे में भी अगर आप देखोगे तो they are expecting कि इनोवेशन एंड नई टेक्नोलॉजी या आर एन डी के थ्रू अगर जो भी पर्सन मार्केट में एंटर करता है तो they are trying to pass on the benefit. हो सकता है ये बजट भी उसके लिए कुछ अच्छा लेके आए, वी आर ऑल्सो एक्सपेक्टिंग. अच्छा, इसमें ये भी ऐड करें हम, अभी हमारे पास जैसे इंडिया में आप बात करो FDI बहुत तेज़ी से आ रहा है, we are expecting good FDI in India. तो पॉलिसी जितनी अच्छी हमारे नई इनोवेशंस और नए स्टार्टअप्स के लिए होगी, हम उतना ही अच्छा FDI को आकर्षित कर सकते हैं अपनी कंट्री की तरफ, जो हमारी कैपिटल को स्ट्रॉन्ग करेगा। प्लीज़ कावेंद्र जी।
जी बिल्कुल। तो आपने जिस तरीके से आप बता रहे हैं, क्योंकि एक फरवरी को ही बजट पेश होना है और वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने जैसे कि पहले ही बता दिया है, उन्होंने कहा है कि इस बार का जो बजट है वो थोड़ा अलग होने वाला है, वो ऐतिहासिक होने वाला है। तो ऐसे में कई नए नए चीज़ें भी देखने को मिल सकती हैं, कया कुछ बड़ा भी देखने को मिल सकता है। हालांकि ये सब चीज़ें तो समय पर छोड़ते हैं, समय ही बताएगा। सर, अभी आपने जैसे कि बिजनेस की बात कर लेते हैं, तो यहाँ पर बिजनेस की जैसे कि बात हो रही है, तो ये बताइए Ease of Doing Business कहा जाता है कि उसके लिए चीज़ें ठीक नहीं है, तो Ease of Doing Business के लिए टैक्सेशन पॉलिसीज में क्या ऐसे चेंजेस किए जाएं, टैक्सेशन में क्या ऐसे बदलाव लाए जाएं जिससे उसमें मदद मिल सके, तो इस बार के बजट में ऐसा क्या किया जाना चाहिए?
कावेंद्र जी, हम ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस से ही पहले शुरू करते हैं। हमने ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस का मतलब हो गया कि हम इंडिया में अगर कोई नया बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो इनिशियल स्टेज से फ्रॉम रजिस्ट्रेशन टिल जब तक कि हम प्रॉपर रेवेन्यू जनरेट करना शुरू कर दें और उसके बाद उसकी प्रॉपर फंक्शनिंग और उसके बाद गवर्नमेंट के अलग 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 लेवल पे सपोर्ट, सारी की हम बात करेंगे। पोस्ट कोरोना इफेक्ट की बात करूँ, अगर हम ईज़ ऑफ डूइंग की बिजनेस की बात करें, हमने पीछे भी जैसे टॉपिक डिस्कस किया था नया बिजनेस कैसे शुरू करें, हमने शुरू तो कर दिया, कोरोना का इफेक्ट है, पोस्ट कोरोना इफेक्ट देखिए हमको बेनिफिट क्या क्या चाहिए हो सकते हैं अगर सरकार हेल्प आउट करे। उस जब आप नया बिजनेस शुरू करते हो, शुरुआती जो साल होते हैं उनमें ज़रूरी नहीं कि आप प्रॉफिट ले पाओ, प्रॉफिट नहीं ले पाओ, आपके पास लॉसेस होते हैं जो आप कैरी फॉरवर्ड करते हो। एक्सपेक्टेशन है हम लोगों की तरफ से भी है, मार्केट की तरफ से भी है कि जो कैरी फॉरवर्ड लॉस का टर्म है उसको बढ़ा दिया जाए। आप नया स्टार्टअप शुरू करते हो, नया स्टार्टअप में आप इसॉप की बात करते हो, इसको भी कभी हम आगे नेक्स्ट सेशन में इसॉप को डिटेल में ले सकते हैं। इसॉप, इसॉप के लिए क्या पॉलिसी लेके आती है गवर्नमेंट, क्योंकि जब भी नया स्टार्टअप आता है तो कई बार इसॉप के थ्रू वो, अ, शेयर्स को ट्रांसफ़र करता है अपने एम्प्लॉयज़ के पास। तो ये एक अपने आप में हो गया। इसके बाद इस आप बात करो, अगर आप नए स्टार्टअप की बात करते हो, स्टार्टअप का मतलब साथ का साथ कहीं ना कहीं जॉब क्रिएशन से कनेक्टेड है। वी आर एक्सपेक्टिंग कि something good will come here also, कि जो भी नया एंटरप्रेन्योर या स्टार्टअप नए जॉब्स देता है तो उसमें और बेनिफिट कहाँ हमें और एडिशनल मिल सकते हैं। हालांकि पीछे भी सरकार ने बेनिफिट दिया हुआ है, they give you benefit if you, um, bring a new employee या new employee joins your company, तो ये बेनिफिट भी इन्होंने पीछे दिया है। स्टार्टअप की बात करें तो हमारे पास कुछ रैशनलाइजेशन भी है जिसको हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं। जैसे आप बात करो, अभी हमने पीछे भी बात करी थी, we can start business in the mode proprietary mode और एज अ कंपनी और एज अ पार्टनरशिप फर्म। आप रैशनलाइजेशन की वहाँ बात करो तो आप देखो तो कंपनी के केस में तो हम टैक्स की बात करते हैं बाईस परसेंट या मैन्युफैक्चरिंग में पंद्रह परसेंट की, लेकिन वही पर्सन अगर एज अ पार्टनरशिप बिजनेस शुरू करता है तो टैक्स परसेंटेज अभी भी थर्टी परसेंट है। तो वी आर एक्सपेक्टिंग कि वहाँ कहीं ना कहीं रैशनलाइजेशन सरकार के पास से आए। अ, दूसरी तरफ आप बात करो न्यू, अ, एंटरप्रेन्योर्स की बात करें, हमने सर दोनों ही पॉइंट कवर करते चल रहे हैं आपके। तो रैशनलाइजेशन की हम बात करें तो रैशनलाइजेशन में आप इसको भी लेके चल सकते हो। हमने जैसे नया स्टार्टअप शुरू किया, हमने वन पर्सन कंपनी बनाई, वन पर्सन कंपनी और अ प्रॉपर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी दोनों में डिमार्केशन है। We are expecting a rationalisation ताकि दोनों को एक ही तरीके बेनिफिट पास हो सके। हमने मैट क्रेडिट की बात करी, मैट क्रेडिट की अगर हम बात करें तो उसमें भी आपको रैशनलाइजेशन कहीं ना कहीं एक्सपेक्टेड है कि अभी कंपनीज को तो हम बेनिफिट दे रहे हैं, वो पार्टनरशिप फर्म या प्रोप्राइटरी तक या वहाँ तक भी उसको, अ, उस बेनिफिट को ट्रांसफ़र किया जाए। तो ये तो कुछ जनरल बेनिफिट्स हो गए। अ, आप देखो पीछे इन्होंने एसएमई की डेफिनेशन चेंज करी है या उसमें प्रॉपर बेनिफिट सर्विस सेक्टर को भी पास ऑन किया है। इसके भी रिकमेंडेशंस हैं, मार्केट से भी आ रहे हैं कि रिटेल सेक्टर को भी इसमें प्रॉपर कवर किया जाए। तो इन जनरल ये कुछ चीज़ें हैं जो एक्सपेक्टेशन भी हैं, कुछ रैशनलाइजेशन भी चाहिए। स्टार्टअप्स के लिए बिजनेस करना थोड़ा ईजी हो जाएगा उसमें।
एडमिनिस्ट्रेटिव पॉइंट ऑफ व्यू से देखो, अभी हमने ईज़ ऑफ डूइंग की बात की तो रैंकिंग की बात आती है। रैंकिंग में यस, सरकार को अभी एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पे बहुत एक्सरसाइज करने की ज़रूरत है, कहीं ना कहीं लगता है, कहीं ना कहीं हम लोगों को भी मार्केट में रहते हुए फील आता है ये कि एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस और ज़्यादा चाहिए। और जो लाइक आप एस एम ईज़ की बात करो, एस एम ईज़ को जो ट्रैक कर रही है government, the serious tracking which they are doing, कहीं ना कहीं उसमें ईज़ चाहिए ताकि बिजनेसमैन ईजिली कंसंट्रेट कर सके बिजनेस में, रैदर देन कि डे टू डे रोज़मर्रा के लिटिगेशंस और मामलों के लिए ही वो उलझा रहे। प्लीज़ कावेंद्र जी।
बिल्कुल, क्योंकि मिडिल क्लास की भी बात कर ली, यंग एंटरप्रेन्योर्स की भी बात कर ली, एक उनकी बात अगर ना की जाए तो बजट का सेशन ही हमको लगता है कि अगर हम उस पर प्री बजट पर बात कर रहे हैं तो वो पूरी नहीं हो पाती। वो है पति पत्नी, घर पर आ जाते हैं हम लोग। ये बताइए कि पत्नियों की बड़ी वो रहती है, पत्नियां एक उम्मीद करती हैं, पत्नियां बताती हैं कि जब उनके पति उन्हें गिफ्ट देते हैं तो गिफ्ट पर टैक्स उनसे लीजिए, आप पति से टैक्स क्यों लेते हैं? तो ये जो क्लबिंग के जो नियम हैं, क्लबिंग के जो प्रावधान है, इनमें बदलाव की जरूरत है सर?
सर मियाँ बीवी के बीच में लड़ाइयाँ करवाओगे आप? <laughs> सर देखो, गवर्नमेंट ने हाँ प्रावधान दिया है, अगर डिवोर्स हो जाता है और डिवोर्स के केस में अगर एसेट ट्रांसफ़र होता है वाइफ के पास तो यस, उससे रिलेटेड जो इनकम होगी उस पर वाइफ को देना पड़ेगा। जब तक डिवोर्स नहीं होता है तब तक अगर एज एन इंडिविजुअल हम अपनी वाइफ को कोई एसेट ट्रांसफ़र करते हैं तो कहीं ना कहीं एसेट मेरा ही क्रिएट किया हुआ है, तो उससे रिलेटेड इनकम वो हमारे पास ही क्लब करते हैं। This is how the section moves in income tax. Please Kavendra ji.
Okay sir, क्योंकि सीनियर सिटीजन और महिलाओं को कई जगह पर अलग से कुछ नियमों में कुछ मॉडिफिकेशंस करके उनको ज़्यादा जो है छूट दी जाती है, ऐसा ही टैक्सेशन में भी होता है। तो लेकिन फिर भी अभी बात चलती है कि सीनियर सिटीजन्स और महिलाओं के लिए कुछ और ज़्यादा छूट दी जानी चाहिए। तो अभी का जो बजट आने वाला है, तो जैसा कि वित्त मंत्री ने कहा भी है कि ऐतिहासिक फैसले होने वाले हैं, तो इन पर भी कुछ बात हो सकती है कि सीनियर सिटीजन्स और जो महिलाएं हैं उनके लिए और ज़्यादा कुछ छूट दी जाए।
सर स्कोप कम है, एक्सपेक्टेशन है लेकिन स्कोप कम है। रीज़न बीइंग कि कहीं ना कहीं सरकार को भी अपनी रेवेन्यू और what you say your income and expenditure को कहीं ना कहीं मैच करना है। पोस्ट कोरोना अगर आप देखो तो आपके पास देखो सरकार के पास रेवेन्यू कहाँ से आता है, एक तो आपका जो हम direct taxes and indirect taxes की बात करते हैं, एक तो ये एरिया हो गया, और दूसरा होता है जो वो डिसइन्वेस्टमेंट करती है या प्राइवेटाइजेशन करके वो जो फंड इकट्ठा करती है। इनकम लोगों के हाथों में कम हुई है, अगर आप निचले तबके की बात करो तो कहीं ना कहीं मुश्किल है कि वो और बेनिफिट ट्रांसफ़र कर पाए। बट हाँ, अगर वो जैसा हमने पहले पॉइंट में ऑलरेडी कवर किया था कि हाँ वो बेनिफिट्स अगर पास ऑन करते हैं, जैसे उन्होंने मेडिकल का बेनिफिट ट्रांसफ़र बेनिफिट पास ऑन किया या उन्होंने रेट्स को लेके या जो स्लैब्स हैं उसका बेनिफिट ट्रांसफ़र किया, तो वी कैन एक्सपेक्ट कि ये ट्रांसफ़र जो है बेनिफिट हाई एंड पे भी या सीनियर सिटीजन्स के लिए भी ट्रांसफ़र हो सके। प्लीज़ कावेंद्र जी।
जी बिल्कुल। देखिए, फार्मर्स को सब्सिडी दी जाती है, फार्मर्स के लिए सब्सिडी का प- प्रावधान है और भी बाकी तमाम जगह जो है गवर्नमेंट मदद करती है, लेकिन कुछ लोग जैसे कि नए जो अभी अभी जॉब करना स्टार्ट किया है या बिजनेस करना स्टार्ट किया है, Home loan बहुत लेते हैं, Home loan का बड़ा सिलसिला है। तो ऐसे में जो लोग Home loan है जिनके पास, जो लोग Home loan चला रहे हैं, उनकी एक बड़ी उम्मीद लगाए बैठे हैं वो इस बजट से। उनका कहना है कि Home loan का जो ब्याज है उस पर जो छूट की जो सीमा है, जो दायरा है, उसको बढ़ाया जाना चाहिए। तो ऐसे में क्या लगता है सर, ये मांग जायज़ लगती है आपको?
अ, कुछ कंडीशंस में यस जायज़ भी लगती है, क्योंकि आप अगर आप देखो तो इन्होंने बेनिफिट दिया है वैसे आपका इंटरेस्ट कंपोनेंट का और प्रिंसिपल कंपोनेंट का दोनों का। एक का सेक्शन 80 में देते हैं बेनिफिट, 80 सी में जहां आप प्रिंसिपल का बेनिफिट लेते हो, और एक आपका सेक्शन 24 में आपका इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी में उसका बेनिफिट देते हैं जहां पे आप ब्याज का बेनिफिट लेते हो। बट अगर आप देखो आज का scenario, the way property and rates are increasing, अब आज के सिनेरियो में वो जो अमाउंट है वो बहुत छोटे हो जाते हैं, क्योंकि आप देखो तो आज आप एक नॉर्मल प्रॉपर्टी भी दिल्ली में लेने जाते हो तो 50-60 लाख से लेके वो 1 करोड़ के ऊपर चली जाती है। तो उस सिनेरियो में एक्सपेक्टेशन ज़रूर रखना चाहिए कि वो जो 1.5 लाख की लिमिट एट्टी सी में, या तो वहाँ से इसको हटा के कोई सेपरेट लिमिट की बात करें या वहाँ पे कोई ना कोई एडिशनल एनहेंसमेंट दें ताकि प्रिंसिपल को हम और बेटर तरीके से थोड़ा और बेनिफिट उठा सकें। इससे दोनों ही फ़ायदे होंगे, एक तो हमारे पास पैसे एक्स्ट्रा बचेंगे कल को कंजम्पशन के लिए, और कहीं ना कहीं हम योगदान करेंगे जीडीपी में। यस कावेंद्र
जी बिल्कुल, क्योंकि कोरोना स- अ, जो काल है उसमें पूरी दुनिया बेहाल है, लेकिन चाइना पर सबकी नज़र टेढ़ी है। चाइना को सब दोषी ठहराते हैं, चाइना पर सबकी नज़र टेढ़ी है। ऐसे में सबसे बड़ा जो सेटबैक चाइना के लिए रहा वो ये था कि तमाम छोटी बड़ी कंपनीज जो थी चाइना से अपने आप को शिफ्ट करना चाहती थी। ऐसे में सबसे ज़्यादा इसका फ़ायदा भारत उठा सकता था। भारत को ऐसा लगता भी था, भारत को लगा कि जो सारी कंपनीज हैं वो अगर इंडिया में आ जाती हैं तो इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, लेकिन उतना लेवल का फ़ायदा भारत नहीं उठा पाया जितना लेवल का उठा सकता था। तो ऐसे में जो छोटी बड़ी जो कंपनीज हैं जो चाइना से निकलकर दूसरी जगह जाना चाहती हैं, भारत में नहीं आ पा रही हैं क्योंकि उन्हें कॉन्फिडेंस की कमी देखी गई है। तो उनके कॉन्फिडेंस को बूस्टअप करने के लिए बजट में क्या चेंजेस करने चाहिए, बजट में क्या नई चीज़ लेकर आ सकते हैं कि ऐसी जो कंपनीज हैं जो बाहर से शिफ्ट करना चाहती हैं हमारी कंट्री में, तो उनके अंदर कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो और वो यहाँ पर आके अपने प्लांट, फैक्ट्रीज, इंडस्ट्रीज जो है लगा सके, यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करें।
सर, इस क्वेश्चन में बहुत सारी चीज़ें हैं जो कवर होंगी मेरी समझ में। जो मैं अपना व्यू दूँ तो आ, नॉलेज बेस, तो इंडिया और इंटेलेक्ट जिसकी ज़रूरत है वो भी एक फैक्टर है अपने आप में। The cost, cost is again the factor, ये दो फैक्टर्स हो जाते हैं। Ease of Doing Business अगर पॉइंट ऑफ व्यू से देखो तो हमने इंडिया में बिज़नेस अगर शुरू करना है तो कितना ईजिली हम अपना बिज़नेस स्टार्टअप कर सकते हैं, कितना ईजिली हम इंडिया में कैपिटल लेके आ सकते हैं, कितनी अच्छी हमारी टैक्सेस होती हैं या टैक्सेस मैकेनिज्म होते हैं जो हमारे इश्यूज़ को ईजिली रिजॉल्व कर सकें। तो इन चीज़ों को देखना बड़ा ज़रूरी हो जाता है। अब जैसे अब हम आपको चर्चा करें Ease of Doing की बात करें, Ease of Doing में हमारी कंपनी अगर लेट हम अपनी कंपनी इंडिया में रजिस्टर करना चाहते हैं तो कितना ईजिली हो जाए। FDI की जैसे हमने बात की, FDI मतलब अगर हम फॉरेन पार्टी की बात कर रहे हैं तो ऑफकोर्स कहीं ना कहीं इंडिया में हमारे पास फंड ट्रांसफ़र आ रहा है जो कि इंडिया के बाहर से आ रहा है, तो हमारा वो मैकेनिज्म कितना अच्छा है कि हमारे पास इंडिया में पैसे ईजिली आ जा रहे हैं, we can use that in business. हमें बिजनेस के लिए कई तरीके के रजिस्ट्रेशंस और लेने होते हैं स्पेसिफिक एरिया या ट्रेड से रिलेटेड, उसमें हमारे पास सपोर्ट कितना अच्छा है वो देखने वाली चीज़ है। इनमें जैसे जैसे से India is trying to increase its ranking in a better way, the way इनकी रैंकिंग बेटर होती जाती है हमारे पास बिजनेस आना शुरू हो जाएगा। धीरे है प्रोसेस बट येस, क्योंकि आप एक तरफ देखो तो कहीं ना कहीं हमारी FDI रेगुलर इंक्रीज करती जा रही है। कुछ जगहों पे रैशनलाइजेशन की बात करिए और जगहों से भी डिमांड आई है। जैसे आप बात करो यूके से भी, यूके इंडिया बिजनेस काउंसिल ने भी कहा है कहीं ना कहीं हमारे जो टैक्स के रेट्स हैं उनको रैशनलाइज करो, because when you say a company who is coming from outside India या बाहर की खासकर बैंकिंग की हम बात करें तो उसमें 43% के आसपास का आपका टैक्स बनता है उन कंपनीज़ का अगर वो बाहर से इंडिया आते हैं। तो that needs to be taken care somewhere. अगर उसको रैशनलाइज कर पाए या हमारे पास इंडिया में बेटर एक्सप्लेनेशन हो पाया उसका, तो येस हमें और ज़्यादा इन्फो देखने की उम्मीद है। प्लीज़
जी बिल्कुल, देखिए बजट एक फरवरी को आ रहा है, लोगों की उम्मीदें बढ़ती जा रही हैं, तारीख पास आ गई है, वैसे वैसे लोगों की उम्मीदों का जो ग्राफ है वो भी उतना ही बढ़ता जा रहा है। तो ऐसे में ये सर आपकी नज़र से, आपका एक्सपीरियंस क्या कहता है कि इस बार के बजट पे सबको थोड़ा-थोड़ा मिलने वाला है या फिर कुछ खास सेक्टर्स हैं जिन पर गवर्नमेंट का पूरा फोकस जाने वाला है? तो इस बार जो है एक जगह पर फोकस रहने वाला है, कुछ पर्टिकुलर जगहों पर, या फिर सबको खुश करने की तैयारी है?
सर देखो, ये बजट ऐसा है ना, शायद हम लोगों के लिए Once in a Lifetime है, क्योंकि कोरोना और ऐसी चीज़ें जो इम्पैक्ट डाल रही हैं, तो वी हम सब की हम बात करें, वी ऑल आर एक्सपेक्टिंग कि सबको कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं मिले। बट यस हाँ, आ, कुछ सेक्टर्स जिनकी आप बात कर रहे हो जैसे Health care, Health care में स्पेशल एम्फेसिस चाहिए, क्योंकि पोस्ट कोरोना अगर आप देखो तो अभी भी कुछ कंट्रीज़ हैं जो उससे जूझ रही हैं, सेकेंड वेव थर्ड वेव तक वो पहुंच गए हैं। तो इस सिनेरियो में हमारे पास उसका मैकेनिज्म कितना स्ट्रांग होगा ये देखने वाली ज़रूरत है। तो हेल्थ में तो येस बहुत अच्छा पैसे जाने की ज़रूरत है।
दूसरी आप बात करो, अगर हमने जैसे भी पीछे बात करी FDI हमें इंडिया में लानी है, इंडिया में नया बिजनेस स्टार्ट करना है, तो टिल द टाइम किसी भी कंट्री का इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा नहीं होगा तब तक वहाँ पे किसी को भी बिजनेस कर पाना बहुत मुश्किल होता है। तो यस, इंफ्रा में हम बहुत अच्छी एक्सपेक्टेशन कर रहे हैं। तीसरी आप देखो जो बहुत बड़ा इशू रहा है NPA का, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स, जो रेगुलर पिछले पाँच छः सालों से आपको रेगुलर न्यूज़ में देखने को मिलेगा। तो कंसोलिडेशन बैंक का भी पीछे हुआ है एंड प्रोसेस में है, तो वी आर एक्सपेक्टिंग कि इसको लेके गवर्नमेंट या उसमें गवर्नमेंट को शायद हो सकता है अभी और इन्फ्यूज़ करना पड़े फंड आने वाले टाइम में, तो वो देखने वाली चीज़ होगी। आई थिंक ये तीन सेक्टर्स और उसके बाद यस टैक्सेस, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं हम, टैक्सेस का रैशनलाइजेशन और प्रोसेस अच्छा हो तो we all will feel good, because उसमें काफ़ी अभी भी जैसे आप जीएसटी की बात करो, अभी बहुत सारी चीज़ें हैं जो उलझी हुई हैं कहीं ना कहीं, सोल्यूशंस नहीं है उनके पास, एमएसएमई सेक्टर बहुत जूझ रहा है, तो we are expecting something good for MSME sector also. Please.
बिल्कुल, जैसे कि रजनीश जी, आपने क- कई जो बजट आते हैं उनको आपने पढ़ा भी है, उनको आप बहुत करीब से समझते भी हैं, तो ऐसे में एक चीज़ है, क्योंकि आपने बहुत अच्छी बात कही, आपने कहा कि इस बार का जो बजट है वो हम Once in a Lifetime देखने वाले, क्योंकि कोरोना की वजह से इकोनॉमी को बहुत तगड़ा झटका लगा है, हर सेक्टर जो है इसकी जद में आया, ऐसा कोई सेक्टर नहीं बचा जो इससे परेशान ना हुआ हो। तो ऐसे में आपकी नज़र में ऐसा कौन सा सेक्टर है जो सबसे ज़्यादा प्रभावित रहा और इस बजट में उसको रेखांकित करना बहुत ज़रूरी है, इस बजट में उसका ख्याल रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ऐसा कौन सा सेक्टर आपकी नज़र में?
देखो सर, जब चीज़ें ख़राब होती हैं, कोरोना पोस्ट इफेक्ट अगर आप देखो तो ये जो सेक्टर्स होते हैं ये क्लीन विजिबल हो जाते हैं। आप एविएशन सेक्टर देखो, होटल इंडस्ट्री देखो, आप ऑलमोस्ट वो ख़त्म हो गए बीच में कह लो कहीं ना कहीं। इसके बाद आप एजुकेशन सेक्टर भी आप ले सकते हो, बहुत बैडली ये भी अफेक्टेड हुआ है इस बारे। देखो सरकार क्या नया लेके आती है फर्स्ट फरवरी को, we all are waiting for that. Please Kavendra ji.
Thank you so much sir for coming into our show. तो ये था आज का हमारा Tax Planning का एपिसोड। मैं था आपके साथ काविन चौहान, और जैसा कि हम लोगों ने आपको बताया कि लोगों की उम्मीदों पर क्या रह सकती है, आगे संभावनाएं क्या हो सकती हैं, उनका जवाब दिया मेरे साथ रजनीश शुक्ला जी ने। तो इसी तरह के प्रोग्राम जो है हम करते रहते हैं, इसी तरह की जो सीरीज़ है हमारी चलती रहती है। हर शनिवार को हम आठ बजे आपको मिलते हैं। आप अपने सवाल जो हैं हमको कमेंट सेक्शन में जरूर लिखकर भेजते रहिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।